गुड इवनिंग दोस्तों, DAGAR CONCEPT के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर मैं आपका हार्दिक स्वागत अभिनंदन करता हूं। बेटा Reasoning के इस सेशन में अपना जो टॉपिक चल रहा था अल्फ़ाबेट चल रहा था, और उसमें अपन जो क्वेश्चन देख रहे थे वो देख रहे थे दिए गए शब्दों को शब्दकोश के अनुसार अरेंज करना है। जो आज की टाइप रहेगी वो अपने को क्या करना पड़ेगा कि कुछ शब्द मिलेंगे, उन्हें हमें शब्दकोश के अनुसार व्यवस्थित करना होगा। तो क्लास का पहला क्वेश्चन है बेटा, चलिएगा। पहला क्वेश्चन आपको दिया गया, दिए गए शब्दों को उसी क्रम में व्यवस्थित कीजिए जिस क्रम में वे अंग्रेजी शब्दकोश में आते हैं। और बेटा जितने बच्चे जुड़े हुए हैं एक बार क्लास को शेयर जरूर कर दे, और जिन बच्चों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर ले, जिन्होंने लाइक नहीं किया वो लाइक कर दे। बेटा जल्दी से बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा कि दिए गए शब्दों को शब्दकोश के अनुसार व्यवस्थित करने पर कौन सा शब्द पहले नंबर पर आएगा, कौन सा दूसरे पर आएगा, कौन सा तीसरे पर आएगा, कौन सा चौथे पर आएगा, ये आपको बताना है। बताइएगा इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, जल्दी से बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, बताइएगा। देखो एल आई एन ई दिया हुआ है, एल आई एन ए दिया हुआ है, एल आई एन जी दिया हुआ है, एल आई एन ई दिया हुआ है, एल आई एन जी दिया हुआ है। तो आपको कैसे करना था इस क्वेश्चन को, इनमें से एक युग्म चुनना है बेटा, कौन सा युग्म होगा। तो देखो एल आई जो है, एल आई जो दिया हुआ है वो सब में कॉमन है आपके पास, एल आई है, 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 ठीक है। अगले अक्षर पर चलते हैं, यहाँ पे एन है, एन है, एन, एन और एन। एन भी सब में कॉमन है बेटा, जो कॉमन है उसे हटाकर चलना है। आगे बात करें तो इसमें ई है, ई है, तो जो दो नंबर पर होगा वो एक पर आएगा, पहले नंबर पर आएगा। इसमें ई, इसमें जी, इसमें ई, इसमें जी। तो अब देखो आपके पास ये तो हो ही गया सेटलमेंट। इसके बाद ई है, यहाँ पे जी है, ई है और जी है। तो कौन से में दो नंबर एक में है, कौन से में दो नंबर एक में है, तो यहाँ पे नहीं है, ये दोनों कैंसिल आउट हो गए, दो ऑप्शन बचे। इसके बाद देखो यहाँ ई है, यहां आपके पास ई है बेटा, और यहां पे ई दिया हुआ है, इनमें से यहां जी है, यहां जी है, तो ई वाले पहले आएंगे, ई को कॉमन है उसे हटाते हैं। इसके बाद देखो इसमें कोई अक्षर नहीं है तो ये दो नंबर पर हो जाएगा, इसमें ये तीन नंबर पर हो जाएगा बेटा।
तो एक दो तीन आ चुका है। अब जी इसमें भी है, जी इसमें भी है। इसके बाद देखो इसमें ई है, इसमें यू है, तो बेटा ये चार नंबर होगा, ये पांच नंबर होगा। आपको इन दो में से चुनना था, दो दो पे, दो पर दो नंबर वाला एक नंबर पर आ रहा है, एक नंबर वाला दो पे आ रहा है। इसके बाद चार नंबर जो है वो तीन पर आएगा, तो ऑप्शन नंबर बी सही है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखना बेटा, नीचे दिए गए शब्दों को अंग्रेजी शब्दकोश के अनुसार क्रम में व्यवस्थित करने के बाद कौन सा शब्द पांचवें स्थान पर आएगा? बेटा जल्दी से बताइए। पिछले क्वेश्चन का आंसर बहुत सारे बच्चों का सही था। ठीक है, जल्दी करिए बेटा। चलो लो साइड हट जाता हूं। बताइए कि इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा कि नीचे दिए गए शब्दों को अंग्रेजी शब्दकोश के क्रम में व्यवस्थित करने पर कौन सा शब्द पांचवें स्थान पर आएगा? बताइए। बी आंसर आ रहे हैं बी, नरेश कुमार का आंसर आ रहा है बी, नितिन का आंसर आ रहा है सी। बेटा जल्दी करिए भाई, जल्दी, जितना जल्दी हो सके आंसर करने की कोशिश करें। तो देखो कैसे करते हैं इस क्वेश्चन को। डब्ल्यू सब में कॉमन है बेटा, एच सब में कॉमन है, आई सब में कॉमन है। कॉमन को हटाकर अगले पे चलते हैं। तो एक में बेटा आपके पास देखो W H I common, W H I, W H I, W H I, W H I. अगले अक्षर पर चलते हैं। यहां पे आपको है एफ मिला है, यहां पे एफ, यहां पे पी, यहां पे एल मिला है, यहां पे टी मिला है, यहां पे एस मिला है। तो छोटा अक्षर पहले आता है, बड़ा अक्षर बाद में आएगा। तो F P L T S, तो सबसे बड़ा टी है बेटा, तो टी जिसके भाई ये जो है ये आपका पांच नंबर पर आना चाहिए था, W H I T white. तो वाइट जो है वो पांच नंबर पर आएगा, ऑप्शन नंबर सी में दे रखे है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो बेटा, दिए गए शब्द को, शब्दों को अंग्रेजी वर्णमाला के क्रम में व्यवस्थित कीजिए। करिए बेटा जल्दी से, सेम क्वेश्चन है। और ये बेटा सबसे इंपॉर्टेंट है Reasoning में अगर टाइप की बात करें तो ये क्वेश्चन इस टाइप का होता है, जहां से आपको हर क्वेश्चन, हर भर्ती में क्वेश्चन मिलेगा। बताइए आपके इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा जल्दी। बहुत अच्छे बेटा। और जो बच्चे क्लास में जुड़े हुए हैं बेटा एक बार क्लास को शेयर जरूर कर दे, जल्दी करिए बेटा।
भाई जल्दी से आंसर करने की कोशिश करें, जल्दी करो बेटा जल्दी। चलो लो साइड हट जाता हूं, बताइएगा आपके इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। M I double S I O N दे रखा है, M I S double E D दे रखा है, M I S M I double S I N G दे रखा है, एम I S T दे रखा है, M I G H T दे रखा है। ये क्रम है, तो देखो जो कॉमन है उन्हें हटा देंगे। कॉमन कौन है बेटा? एम आई कॉमन है, एम आई कॉमन है, एम आई कॉमन है, एम आई कॉमन है, एम आई कॉमन है। फिर यहां पे आपको मिला है एस, यहां पे जी, यहां पे एस, यहां पे एस, यहां पे आई। तो बेटा G L sorry G I S S S, G मिल गया, आई मिल गया, एस मिल गया, एस मिल गया, एस मिल गया। तो ये आएगा बेटा पांच नंबर जो था वो एक नंबर पर और चार नंबर आएगा दो नंबर पर। तो कौन से ऑप्शन में पांच नंबर वाला एक पर है तो सब में ही है बेटा, नहीं पता चल सकता कौन से में चार नंबर वाला दो पर है, यहां नहीं है, यहां नहीं है, तो एक और दो में से आंसर होगा। अब देखो एस इसमें भी है, एस इसमें भी है, एस इसमें भी है। अगले पे चलते हैं, S S S I I, इसमें आई है, इसमें आई है बेटा, ये ई है, तो ये तीन नंबर हो जाएगा। तो कौन से में दो नंबर तीन नंबर पर है, कौन से में आपको जो दो नंबर जो दिया हुआ है वो तीन नंबर पर आ रहा है, तो दो नंबर बेटा तीन नंबर पर, यहां पे ये दोनों पांच चार है। अब तीन नंबर है, देखो double S I double S E, तो यहां पे आई है, तो बेटा ई जो है वो छोटा है, देखो चार चार चार, ये तो कॉमन दे, फिर आई ई आई, तो ई छोटा था, ये दो नंबर वाला तीन नंबर पर आएगा बेटा, दो नंबर वाला तीन नंबर पर आएगा। इसके बाद अगले पे चेक करते हैं, अगले पे चेक करेंगे तो देखो आई कॉमन है, आई कॉमन है, आई कॉमन है, इसमें ओ है, इसमें एन है, तो बेटा ये चार नंबर होगा और ये आपका पांच नंबर होगा। तो यहां पे आपका जो रिजल्ट बनेगा बेटा वो तीन नंबर आएगा। तो आपका आंसर बनेगा, देखो किस क्रम में होंगे ये, पांच चार दो तीन और एक। पांच नंबर वाला एक नंबर पर होगा, चार नंबर वाला दो नंबर पर, दो नंबर वाला तीन नंबर पर, तीन नंबर वाला एक पर और एक नंबर वाला पांच पे। चलो बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन देखिएगा, नीचे दिए गए शब्दों को शब्दकोश के अनुसार या क्रम में व्यवस्थित करने के बाद कौन सा शब्द तीसरे स्थान पर आएगा बताइए।
बेटा दिख रहा है तो। कौन सा शब्द तीसरे स्थान पर आएगा? बताइए, जल्दी से बताइए भाई, जितना जल्दी हो सके आंसर देने की कोशिश करें। आसान से क्वेश्चन में आपको बहुत टाइम लग रहा है बेटा, जितना हो सके उतना शेयर कीजिए बेटा, जल्दी आंसर करने की कोशिश भी करें साथ साथ। तो देखो इसमें जो कॉमन आ रहा है वो कॉमन क्या है वो देखते हैं। सबसे पहले आर ई कॉमन है, आर ई कॉमन है, R E, R E, R E, C भी कॉमन है बेटा, सी भी कॉमन है सब में। तो अगले अक्षर पर चलते हैं, यहां ए मिला है, ई है, ई है, ई है और ई है। ए वाला जो है ये एक नंबर पर रहेगा, ये एक नंबर है, ई सब में ही है बेटा, तो ई काट देंगे, ई काट देंगे, ई काट देंगे, ई काट देंगे। अगले पे चलेंगे, ये आई दिया है, एन है, एस है, आई है। तो बेटा आई दोनों में कॉमन है, इसके बाद वी भी दोनों में कॉमन है, ई भी दोनों में कॉमन है। R E C I V E, R E C I, R E C E I V E, यहां बेटा कर सकते हो आप। अब देखो इसमें इनमें से ये दो नंबर माने, यहां पे टी मान लो, तो ये जो है पांच नंबर वाला ये तीन नंबर हो जाएगा, ठीक है, आर ई वी, ठीक है, R E C E I V E बेटा टी इसमें लगा दीजिएगा, तो आपका जो सही होगा वो बी ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट पे चलते हैं। नेक्स्ट देखना, दिए गए शब्दों को उसी क्रम में व्यवस्थित कीजिए जिस क्रम में वे शब्दकोश में आते हैं। D E B A T E, D E B A R K, D E B A R, D E B A U C H, और एक बताना है D E B E N T U R E. तो अगर इनको शब्दकोश के अनुसार व्यवस्थित करेंगे तो इनमें से कौन सा क्रम सही होगा बताओ, जल्दी कीजिए बेटा भाई, जितना जल्दी हो सके आंसर करने की कोशिश करें।
जल्दी बेटा जल्दी। और जो बच्चे क्लास में जुड़े हुए हैं, क्लास को शेयर करना ना भूले बेटा, जितना जल्दी हो सके शेयर की आंसर दिए और साथ साथ शेयर करते हुए चले अपने दोस्तों में। चैनल को जिन बच्चों ने सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कीजिए बेटा। ये पाँच से छह के बीच आपको Reasoning की क्लास आती है हर रोज, ठीक है। छह से सात के बीच आपकी जीके की क्लास होती है, सात से आठ के बीच मैथ्स की क्लास होती है, आठ से नौ के बीच फिर जीके आ जाता है और नौ से दस के बीच बेटा आपकी मैथ साइंस की क्लास होती है। तो जितनी मेहनत हम कर रहे हैं उतना ही मेहनत थोड़ी बहुत आप भी कीजिए, क्लास को जितना हो सके दोस्तों में शेयर करा करें। तो देखो शब्दकोश के अनुसार अरेंज करना था, D E B D E B D E B D E B सब में कॉमन है बेटा, तो काट दो जो कॉमन है, जो कॉमन है उसे काट दो। ए है, ए है, ए है, ए है और ई है, इन चार में ए है, इसमें ई है, तो बेटा पांच नंबर तो ये फिक्स हो गया। तो कौन से में पांच नंबर पांच पर है, इसमें नहीं है, इसमें नहीं, दो आंसर तो कट गए। इसके बाद देखो ए, इसमें भी कॉमन है, काट दो, ए, ए और ए। अगले पे चलते हैं बेटा, टी है, आर है, आर है और यू है। तो बेटा देख यू टी आर आर, तो यू इनमें बचे हुए में चार नंबर पर आएगा, ये चार नंबर पर होगा। तो इनमें से इन दो में कौन से में चार पर चार है, तो दोनों में ही है बेटा। अगले पे चलते हैं, अगले पे चलेंगे तो देखो टी कौन से में एक नंबर वाला तीन नंबर पर है, एक नंबर वाला तीन नंबर पे, इन दो बचे हुए हैं, तो एक नंबर वाला तीन नंबर पे इसमें है, तो आपका आंसर जो सही होगा वो ये होगा बेटा। इसके बाद देखो ये तीन हो ही गया, आर दोनों में कॉमन था, इसमें कोई अक्षर नहीं है तो इसलिए एक हो जाएगा, ये दो हो जाएगा। तो तीन नंबर एक नंबर पर आ रहा है, दो नंबर बेटा दो पर ही आ रहा है, फिर एक नंबर तीन पर आ रहा है, चार नंबर चार पर है, पांच नंबर पांच पर है। अगले क्वेश्चन में चलते हैं, देखना बताइए निम्नलिखित शब्दों को शब्दकोश के निम्नलिखित शब्दों को अंग्रेजी वर्णमाला के क्रम में व्यवस्थित कीजिए। लास्ट क्वेश्चन होगा बेटा इस टाइप का, फिर बात करेंगे अगली टाइप के क्वेश्चन की। करिए जल्दी, जितना जल्दी हो सके उत्तर करने की कोशिश करें बेटा। एक क्लास में आज आपके तीन नंबर के क्वेश्चन है बनने हैं कम से कम, इसमें से अगर जिन बच्चों ने सही कर लिया ना, लगभग बच्चे सही उत्तर दे रहे हैं, तो एक नंबर तो जिन बच्चों ने ये टाइप सही कर ली, एक नंबर पक्का कर लिया अपनी भर्ती का बेटा, ठीक है। दो नंबर और बचे हुए हैं, वो आज क्लास में एंड तक बने रहो, कंफर्म पक्के हो जाएंगे आपके।
तो देखो बेटा इनमें से C O N C O N C O N C O N C O N common है, इसमें एफ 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 और डी। तो बेटा डी छोटा है इसलिए ये पांच नंबर वाला एक नंबर पर आ जाएगा। तो कौन से में पांच नंबर एक पर है, तो इन तीन में ही है बेटा। इसके बाद देखो तीनों में दो कॉमन है, तो जायज सी बात है कि दो कॉमन है, एफ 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 एफ, फिर यू है, आई है, एल है और आई है, ठीक है। तो पांच नंबर हो गए, ये चार नंबर पर आ जाएगा बेटा, ये चार नंबर पर होगा, सॉरी यू इनमें सबसे बड़ा है तो एक नंबर आपने पहले निकाल लिया है, ये पांच नंबर हो जाएगा बेटा, यू सबसे बड़ा था। फिर आई, आई और एल, आई आई, देखो आई यहां पे आई है, यहां पे आई है और इसमें एल है, तो ये चार नंबर हो जाएगा एल वाला। तो कौन से में आपके पास एक नंबर बेटा, एक नंबर जो है वो पांच नंबर में है, न तो यहां है न यहां है, इसमें है, तो आपका आंसर ये सही होता है बेटा। इस प्रकार से कर सकते थे। अब देखो इसमें आपके पांच नंबर जो है, एक नंबर जो है वो पांच पे चला गया, चार नंबर वो है वो चार पर ही है। इसके बाद देखो इन दोनों में आई कॉमन है, इन दोनों में आई कॉमन है। आई के बाद देखें तो इसमें अगला अक्षर डी है, तो बेटा ये एक तो पहले ही आ गया, दो हो जाएगा, ये तीन हो जाएगा, तो आपका परफेक्ट जो उत्तर होगा वो ए होगा। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं बेटा। दिए गए शब्दों को अंग्रेजी वर्णमाला के क्रम में व्यवस्थित कीजिए। टेक्नोलॉजी, टेक्निकल, टेक्नीशियन, टेक्निक और T E C H A N O P H O B I A, इनको शब्दकोश के अनुसार व्यवस्थित करने पर कौन सा शब्द, कौन सा क्रम सही होगा बेटा, बताइए जल्दी जल्दी बेटा, जितना जल्दी हो सके क्वेश्चन करने की कोशिश करें, करिए बेटा। देखो इनमें से जो कॉमन जा रहा है वो T E C H, T E C H, T E C H, T E C H, T E C H जा रहा है, ठीक है। इसमें एन है, इसमें भी एन है, एन है, एन है और एन है, तो मैं कह सकता हूं कि सब में ही T E C H N, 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 T E C H N common है। अगले पे चलते हैं, ओ ओ सी, I U. तो बेटा ये यू वाला जो है वो सबसे बड़ा है, ये पांच नंबर हो जाएगा। तो किसमें चार नंबर का पांच नंबर पर आ रहा है, कौन से में चार नंबर वाला सबसे अंत में आ रहा है? तो न तो यहां आ रहा, न यहां, न यहां, तो आपका आंसर क्या होगा बेटा? सी। बिल्कुल परफेक्ट आंसर जो होगा बेटा बहुत सारे बच्चों का सही है, सी। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। निम्नलिखित प्रत्येक प्रश्न में एक शब्द दिया गया है। निम्नलिखित प्रत्येक प्रश्न में एक शब्द दिया गया है जिसके पश्चात चार अन्य शब्द दिए गए हैं, विकल्प के रूप में दिए गए हैं, जिनमें से एक शब्द दिए गए शब्द के अक्षरों का प्रयोग करके बनाया जा सकता है, उस शब्द को चुनिए। बेटा दिए गए क्वेश्चन कंप्लीट देखना एक बार। अब क्लियरली दिख रहा है कि नीचे निम्नलिखित प्रत्येक प्रश्न में ग्यारह से पंद्रह तक के प्रश्नों में शब्द दिए गए हैं, जिसके पश्चात चार अन्य शब्द विकल्प के रूप में दिए गए हैं, जिनमें से एक शब्द दिए गए शब्द के अक्षरों का प्रयोग करके बनाया जा सकता है, उस शब्द को चुनिए। तो बेटा बहुत ही महत्वपूर्ण टाइप है ये भी, यहां से भी एक क्वेश्चन आपके पास होता है। बताइएगा कि कौन सा शब्द बनाया जा सकता है या कौन सा शब्द नहीं बनाया जा सकता। दो चीजें पूछता है कि आपको कोई शब्द देके उसके टुकड़े करके देगा और पूछ रहा होगा कि कौन सा बन रहा है। अगर कौन सा बन रहा है तो तीन नहीं बनने वाले होंगे, और अगर ये दूसरा पूछता है कौन सा नहीं बन रहा तो तीन बनने वाले देकर एक नहीं बनने वाला देगा, तो इनमें से आपको चुनना पड़ेगा। तो देखो करना क्या है, <coughs> सॉरी, करना क्या है कि पहले तो सबसे पहले ध्यान ये रखना है कि बेटा जो अक्षर इसमें हो, जो अक्षर बड़े वाले शब्द में हो वही अक्षर होना चाहिए, उनके अलावा अक्षर नहीं होना चाहिए। पहली चीज कि जो अक्षर इसमें हो वही अक्षर होने चाहिए। दूसरी चीज बेटा, अगर ऊपर कोई अक्षर एक बार आया है तो नीचे ज्यादा से ज्यादा एक बार काम में ले सकते हो आप, ठीक है। अगर ऊपर एक बार आ गया तो नीचे बेटा ज्यादा से ज्यादा एक बार काम में ले सकते हो। अगर नए काम में लो तो कोई बात नहीं, लेकिन लो तो भी ज्यादा से ज्यादा एक ही बार लेना है, ठीक है बेटा। तो चलो देखते हैं कि M E A S U R E M E N T, M है बेटा इसमें, एम दिया हुआ है, ए दिया हुआ है, एन दिया हुआ है।
एन दिया हुआ है, टी भी दिया हुआ है, लेकिन एल नहीं है। देखो एल है इसमें कहीं पर भी नहीं है, इसलिए ये नहीं बन सकता। आर है, ई है, टी है बेटा, यू है, एन है, ई है, एस है। तो देखो आर बी है, ई बी है, टी आपको दिया हुआ है, यू आपको दिया हुआ है, एन आपके पास है, ई आपके पास है, एस आपके पास है। तो बेटा आपका जो बनने वाला शब्द है वो कौन होगा? ए। देखो ए है, डबल एस, तो बेटा एस एक ही बार है आपके पास, यहां पे दो दे दिया इसलिए ये नहीं बन रहा। एस यू एम, एम एक बार था, एम यहां वापस आ गया बेटा। आई, आई आपके पास नहीं है इसलिए ये नहीं बन सकता, तो कौन बनेगा? बी। ठीक है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको बताना है बेटा, इसमें बता दो H E A R T L E S heartless से कौन सा नहीं, कौन सा बन रहा है? क्वेश्चन सेम ही है बेटा, क्वेश्चन आपके पास सेम ही है कि निम्नलिखित प्रत्येक प्रश्न में दिए गए शब्द, एक शब्द दिया गया है जिसके पश्चात चार अन्य शब्द विकल्प के रूप में दिए गए हैं, जिनमें से एक शब्द एक शब्द दिए गए शब्द के अक्षरों का प्रयोग करके बनाया जा सकता है, उस शब्द को चुने। इसका दूसरा प्रश्न है बेटा ये हार्टलेस, बताइए जल्दी से बताइएगा कि हार्टलेस से कौन सा बन रहा है कौन सा नहीं बन रहा। एक बच्चा बोल रहा है सर एच ई ए एल बन रहा है, बी। बहुत सारे बच्चों का आंसर आ रहा है बी। तो चलो बेटा देखते हैं। देखो इस क्वेश्चन में आपके पास एस है क्या? बिल्कुल है। ए है? बिल्कुल है। एफ है क्या? एफ कहीं नहीं है, नहीं बनेगा। एच है, ई है, ए है, एल है, बी बन रहा है बेटा। आर देखो, आर है, आई है, आई कहीं नहीं है, नहीं बनेगा। एस है, आई नहीं है, नहीं बनेगा, तो कौन बनेगा? बी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखना बेटा, रिक्वायरमेंट है से कौन सा शब्द बन रहा है? रिक्वायरमेंट से कौन सा शब्द बन रहा है बेटा? इनमें है उनके अलावा अक्सर नहीं होना चाहिए। तो देखो जल्दी से करो, बहुत आसान सा क्वेश्चन है कि कौन सा बन रहा है इनके प्रयोग, अक्षरों का प्रयोग करके कौन सा बनाया जा सकता है।
जल्दी करो बेटा, बताइएगा दिए गए अक्षरों का प्रयोग करते हुए कौन सा अक्षर बनाया जा सकता है, बताइए। अरे जल्दी बताओ, इतना तो टाइम ही नहीं लगना था यार। देखो डी है, क्या डी कहीं दिख रहा है? नहीं, डी कहीं नहीं है, डी नहीं है तो बनेगा कौन? बी। यू है आपके पास, एन है, आई है, टी है, ई है, तो कौन बन रहा है? बी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखना, N E I G H B O U R H double O D से कौन बनेगा बताइए। बताइए बेटा जल्दी से कि कौन सा बन रहा है कौन सा नहीं बन रहा। बहुत अच्छे बेटा जो बच्चे आंसर दे रहे हैं, और भूलना नहीं है कि क्लास को बीच बीच में आपको शेयर भी करना है। जल्दी कीजिए बेटा, बहुत सारे क्वेश्चन करने हैं, आंसर जल्दी देने की कोशिश करें। लो बिल्कुल साइड हट गया बेटा, बताइए बताइए किस क्वेश्चन का भाई कौन सा बन रहा है इनसे, जल्दी बताइए बेटा। तो देखिए बेटा, एन क्या डी है, बिल्कुल ओ है, ओ भी दोबारा रिपीट है, आर है क्या? आर है लेकिन एस नहीं है, नहीं बनेगा। जी है, बिल्कुल है, ई है क्या? ई कहीं नहीं दिख रहा, नहीं बनेगा। जी है, डब ओ है, फिर से ओ है, डी है, ये बन रहा है बेटा। आर है क्या? है, ओ है, ओ है, यू है, यू है, जी है, है, एच वाई नहीं है बेटा, नहीं बनेगा। ये दोनों नहीं, तीनों नहीं बन रही, ये बन रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलता हूं बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, रिकमेंडेशन से कौन सा बन रहा है बताइए बेटा। इस शब्द से कौन सा बनाया जा सकता है बताइए, इनमें से सेमी क्वेश्चन है बेटा, जल्दी करिए, बहुत आसान सा क्वेश्चन है, जल्दी आंसर करने की कोशिश करें बेटा, जितना जल्दी हो आंसर देने की कोशिश करा करो। आज की क्लास से अपने को कम से कम तीन नंबर लेने हैं।
जल्दी जल्दी जल्दी। बहुत अच्छे बेटा, जिन बच्चों का आंसर आ गया है अब तक, बताओ भाई क्या आंसर आएगा, जल्दी से बता दीजिए, जल्दी से बताइए। अरे इतना टाइम नहीं लगना था इस क्वेश्चन में। ये जो क्वेश्चन है आपके पास बेटा, ये इतने टाइम का नहीं है। देखो इसकी अगर मैं बात करूं, क्या एम है? बिल्कुल है। ई है क्या? बिल्कुल है। डी है? है। आई है क्या? है। ए है? ए है सर। टी है क्या? टी भी है। ई है, बिल्कुल ई है। लेकिन बेटा ई दो बार है, दो है, तो कौन बन रहा है? ए। एम है, ई है, एम बी है, ई बी है, डी है, बिल्कुल है, आई है, सी है क्या बेटा? सी है। आई दोबारा से है? नहीं, एक ही बार नहीं बनेगा। आर है, ई है, एम है, आई नहीं है, आई है बेटा, एन है क्या? डी देखो, डी आपको नजर आ जाएगा। क्या दोबारा से ई है? बिल्कुल है सर। क्या दोबारा से आर है क्या बेटा? नहीं, नहीं बनेगा। सी है, ओ है, सी भी है, ओ भी है। देखो सी ओ डबल एम बी है, यहां तक का कॉमन है। यू है क्या? यू देखो यू कहीं पर भी नहीं है, इसलिए ये नहीं बनेगा। कौन बनेगा? ए। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं बेटा। देखो नीचे दिए गए शब्द में ऐसे कितने जोड़े हैं, नीचे दिए गए शब्द में ऐसे कितने जोड़े हैं या युग्म हैं जिनके मध्य उतने ही अक्षरों का अंतर है जितना अंग्रेजी वर्णमाला में होता है। नीचे दिए गए शब्दों में, शब्द में ऐसे कितने जोड़े हैं जिनके मध्य उतने ही अक्षरों का अंतर है जितना अंग्रेजी वर्णमाला में होता है। और बेटा लिख लगा दो इसके भी इंपॉर्टेंट, लगा दीजिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसके भी अपन क्वेश्चन नंबर 16 की बात कर रहे हैं, जिसमें नीचे दिए गए शब्द में ऐसे कितने जोड़े हैं जिनके मध्य उतने ही अक्षरों का अंतर है जितना अंग्रेजी वर्णमाला में होता है। देखिए क्या करना है, क्या करना है, तीन बातें ध्यान रखनी है कि अक्सर युग्म या जोड़े हमेशा बढ़ते क्रम में बनते हैं। अरे बेटा आपकी शादी करनी है तो अगर आप लड़के हो तो कहीं लड़की मिलेगी तभी तो करेंगे, और अगर आप लड़की हो तो कहीं लड़का मिलेगा तभी तो करेंगे। क्या लड़की हो आप, लड़का हो और बिना लड़की के शादी सो थोड़ी हो सकती है। उसी प्रकार से अक्सर युग्म हमेशा बेटा बड़े अक्षरों के साथ बनेंगे। जैसे बात करूं आर से चलना है, ठीक है, बढ़ते क्रम में बनेंगे, दोनों तरीके से देखना है, बाएं से दाएं भी चेक करना है और दाएं से बाएं भी चेक करना है। आर से चलोगे एस टी, U V W X. देख आर से गए S T U V W X. करना क्या है, जिस इस अक्षर के लिए, जिस स्थान के लिए, जिस स्थान के लिए जो अक्षर आप मुंह से बोल रहे हो, यदि उसी स्थान पर वही अक्षर दिया गया है तो अब से जोड़ा बनेगा बेटा, हमेशा जोड़ा बनेगा। देखिए कैसे, देखो आर, आर से शुरू किया, यहां के लिए एस बोला, अगर यहां एस होता तो जोड़ा बन जाता। आर से S T U V W X कहीं नहीं मिला, तो इसके साथ बाएं से दाएं कोई जोड़ा नहीं मिलेगा। ई से चले F G H I J नहीं, एस से टी यू वी, देखो एस और यू के बीच में दो ही अक्षर होते हैं, यहां भी दो हैं तो जोड़ा मिल गया एक। इसके बाद वी डब्ल्यू, ओ से चले पी क्यू आर, एल से एम एन, वी से आगे बड़ा अक्षर नहीं है तो जोड़ा नहीं बनेगा, इससे आगे कोई अक्षर नहीं, तो बाएं से दाएं तो बना है बेटा एक। अब दाएं से बाएं और चेक कर लेते हैं, देखना ई से एफ, ई से F G H I J K, E से F G H I J K नहीं, कहीं नहीं बन रहा। वी से चलोगे इसके साथ कोई नहीं बनेगा, वी से डब्ल्यू एक्स वाई जेड तो इसके साथ को नहीं बनेगा। एल से एम, एल से चले एम एन ओ पी, नहीं बन रहा है बेटा, एल से कोई नहीं बन रहा। ओ से चले, ओ से पी क्यू आर, तो देखो यहां के लिए आर बोला है, आर ही लिखा हुआ है, तो एक जोड़ा बन गया ओ आर का, ठीक है। इसके बाद एस से आगे बड़ा नहीं है तो नहीं बनेगा, ई से एफ नहीं है नहीं बनेगा, आर से आगे अक्षर नहीं है, तो कितने जोड़े बन रहे हैं, दो, जो ऑप्शन नंबर बी में दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन बेटा इसी टाइप का है, करके बताइए कि C H R I S T M A S में कितने जोड़े बनेंगे। आपको दिया हुआ है बेटा C H R, C H R I S T M A S में बताना है, इसमें बताना है बेटा कि कितने जोड़े बनेंगे, कितने जोड़े नहीं बनेंगे, बताइए जल्दी से करिए बेटा आंसर।
जल्दी बेटा, सेम ही क्वेश्चन है, C H R I S T M A S में बताना है कि कितने जोड़े बनेंगे। इसमें बताना है बेटा कि कितने ऐसे जोड़े हैं जिनके मध्य उतने ही अक्षरों का अंतर है जितना अंग्रेजी वर्णमाला में। तो देखो आपने सी से चलना शुरू किया, सी से चलना शुरू किया तो सी से D E F G H I J K कहीं पर भी नहीं मिलाना। जिस स्थान के लिए जो बोल रहे हो यदि उसी पर वो लिखा हुआ है तो जोड़ा बनेगा, नहीं तो नहीं बनेगा। तो सी से चले D E F G H I J K, कहीं नहीं है, जोड़ा नहीं बनेगा। ठीक है, सी के साथ कोई जोड़ा नहीं बनेगा। एच से चले आई जे के एल एम, तो देखो बेटा एक जोड़ा बन गया आपके पास एच एम का। एम पर ही नहीं छोड़ना है, सी से एच से आई जे के एल एम एन ओ, ठीक है, चलो एक जोड़ा मिल गया। आर से चले बेटा एस टी यू, देखो आर से S T U V W X नहीं है, कोई जोड़ा नहीं मिल रहा। इसके बाद देखो इसका कोई नहीं बनाएगा। आई से जे के एल एम एन कहीं नहीं मिला, छोड़ो। एस से चले एस से टी, बेटा एस से टी के बीच में कोई अक्षर नहीं होता, यहां भी नहीं है, तो जोड़ा मिल गया एक। एस से टी यू, एस से टी, देखो एस से टी यू वी डब्ल्यू कहीं नहीं मिला, छोड़ो। एस टी का एक ही जोड़ा बनेगा। इसके बाद टी से यू, देखो टी से चलना शुरू किया, टी से यू वी डब्ल्यू नहीं है, कोई जोड़ा नहीं बन रहा टी के साथ में, टी के साथ में टी से आगे कोई जोड़ा नहीं है। एम से शुरू किया एन ओ, तो बेटा एम के साथ भी कोई जोड़ा नहीं बन रहा। ए से बी के, ए के साथ भी कोई जोड़ा नहीं बन रहा बेटा। तो बाएं से दाएं तो बने हैं आपके पास दो जोड़े। अब दाएं से बाएं और चेक कर लो। दाएं से बाएं चेक करने के लिए देखो अपन क्या करेंगे, दाएं से बाएं बेटा एस से चलो टी यू वी डब्ल्यू, देख एस से चले T U V W X Y Z, तो बेटा कहीं पर भी जो अक्षर मुंह से बोला वो लिखा हुआ नहीं मिला, इसलिए एस के साथ कोई जोड़ा नहीं मिलेगा। ठीक है, तो एस के साथ कोई नहीं बनेगा। ए से चले B C D E F G H, नहीं मिला तो जोड़ा नहीं बनेगा।
एम से चलोगे N O P Q R S, नहीं तो कोई जोड़ा नहीं है। टी से बेटा आगे बड़ा है क्या? टी से इस साइड कोई बड़ा अक्षर है क्या? नहीं है सर, तो कोई जोड़ा नहीं बनेगा बेटा। क्या एस से बड़ा है इस साइड? नहीं, नहीं बनेगा। आई से जे के एल नहीं है, नहीं बनेगा। आर से आगे बड़ा नहीं है, नहीं। एच से आगे बड़ा नहीं है, सी से आगे अक्षर नहीं है, तो बाएं से दाएं दो और दाएं से बाएं जीरो, तो इसमें कितने जोड़े होंगे बेटा? दो। नेक्स्ट क्वेश्चन लेके आ रहा हूं सेम ही, बताइएगा Q U O T I E N T में कितने जोड़े बनेंगे? क्या तीन से अधिक बनेंगे, क्या एक बनेगा, क्या दो बनेगा, क्या तीन बनेंगे, या इनमें से कोई नहीं? करिए बेटा जल्दी से, बेटा जल्दी से आंसर करने की कोशिश करें, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, बताइएगा, बताइए क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, बताइएगा कितने जोड़े बनेंगे इसमें। तो देखो बेटा अपन क्या कर रहे थे, जिस स्थान, एक तो बड़े जोड़े हमेशा बड़े अक्षरों के साथ बनते हैं, दूसरा, दूसरी अगर बात करें अपन तो कि जिस स्थान के लिए जो अक्षर बोलोगे उसी के साथ है। अगर जिस स्थान के लिए जो अक्षर बोलोगे यदि उसी स्थान पर वो अक्षर लिखा हुआ है तो जोड़ा बनेगा। अब देखो आपने क्यू से चलना शुरू किया, जैसे आपने क्यू से चलना शुरू किया, क्यू से आर एस टी, तो आपको यहां तक गए तो टी मिल गया, टी और क्यू के बीच में दो ही अक्षर होते हैं, यहां भी दो ही है, तो एक जोड़ा मिल गया। बेटा इसके बाद यही नहीं छोड़ना है, टी से आगे बढ़ाना है यू, टी से यू, देख क्यू से गए यू, क्यू से R S T U V W X, कहीं नहीं मिला तो बेटा एक जोड़ा बना है क्यू के साथ, क्यू और टी का। यू से क्या आगे कोई बड़ा अक्षर है? नहीं है, तो यू के साथ कोई जोड़ा नहीं बनेगा। ओ से चले P Q R S T, देखो ओ से चले हैं P Q R S T, तो बेटा यहां के लिए अपन ने टी ही बोला है और टी लिखा हुआ है तो जोड़ा बन गया। टी से आगे बड़ा नहीं है, नहीं बनेगा। आई से जे के एल नहीं है बेटा, नहीं बनेगा। ई से एफ जी नहीं है बेटा, नहीं बनेगा। एन से ओ नहीं है, नहीं बनेगा। टी से आगे अक्षर नहीं है तो नहीं बनेगा। अब बाएं से दाएं जो जोड़े बन रहे हैं, वर्णमाला के क्रम में जो जोड़े बन रहे हैं वो दो, इसके बाद अब दाएं से बाएं कितने बनेंगे वो चेक कर लेते हैं। तो देखो टी से चलना शुरू करेंगे बेटा, टी से U V W X Y Z से आगे कोई अक्षर बड़ा होगा ही नहीं बेटा, तो टी के साथ कोई जोड़ा नहीं बनेगा। एन से चले O P Q R S T, नहीं बेटा एन के साथ भी नहीं है। ई से चलेंगे F G H I J, बेटा ई के साथ भी कोई जोड़ा नहीं मिला। आई से चले जे के एल एम, बेटा कोई जोड़ा नहीं मिलेगा। टी से चलोगे यू वी डब्ल्यू तो नहीं बनेगा। इसके बाद ओ से पी क्यू, देखो यहां के लिए क्यू बोला है, क्यू ही लिखा हुआ है, तो एक जोड़ा बन जाएगा ओ क्यू का। इसके बाद यू से आगे बड़ा अक्षर नहीं है, क्यू से आगे अक्षर नहीं है, तो दाएं से बाएं बन रहा है एक। टोटल जोड़े बनेंगे बेटा तीन। और ये जो क्वेश्चन है नेक्स्ट, ये आपको करना है और बताना है इसमें कि दिए गए शब्द में कितने ऐसे जोड़े हैं जिनके मध्य उतने ही अक्षरों का अंतर है जितना अंग्रेजी वर्णमाला में होता है। ठीक है बेटा, और ये क्वेश्चन अगली क्लास में आपको या इसी क्लास में कमेंट में जवाब देना है कि इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। एक तो इसका बताना है और एक बेटा आपको सेम इसी प्रकार का क्वेश्चन है ये, इसमें बताना है कि इन दोनों में कितने कितने जोड़े बनेंगे। जैसे आप इसका बताओ तो आपको बता देना है बेटा 20 नंबर में कितने बनेंगे। जैसे एग्जाम्पल के लिए क्वेश्चन नंबर 20 में आपके पास तीन जोड़े बने हैं तो तीन लिख देना। जैसे क्वेश्चन नंबर 19 में बेटा आपके पास दो जोड़े बने हैं तो दो लिख देना। ठीक है, इसी प्रकार से जवाब देना है कमेंट बॉक्स में। आज के लिए धन्यवाद बेटा। और आज की क्लास से कम से कम तीन क्वेश्चन है, इन्हीं को ध्यान में रखते हुए आपसे जितना हो सके उतना शेयर कीजिएगा। Thank you so much. मिलते हैं बेटा next session. All the best.